हेलो फ्रेंट्स असलाओं वालेकूम बेलकम टू माई चैनल तो अभी टाइम हो गया है साड़े चार बज गए है और बस अभी आजान होगी तो नमाज पढ़ूंगी फिर उसके बाद मैं इफ्तियारी बनाऊंगी तो वह सभी का रोटीज रहता है इस टाइम का तो अभी मेर मैंने ब्लॉग डाला था सोपिंग वाला तो उसके थोड़े से कमेंट आयते तो मैं उनको थोड़े सा किलियर करना चाहती हूं क्योंकि मैंने चाहती कि किसी के दिल में कुछ गलत फेमी रहे किसी भी बात को लेके तो मैं मतलब मेरी कुछ मेरी वज़े से किसी के दिल में एसे कमेंट कर रहें मैंना टैटल के लिखाता में ट्राइटल ये लिखाता कि मार्किट जाने में इतनी पहली बार दगई तो मैं आपनी स्वापिंग्स और मैंनी डालती हूं तो इसको लेके तो आप कमेंट करना बहुत ही गलत है तो कुछ लोगों ने तो वीडियो देखी नहीं है और बस कमेंट कर दिया मतलब इस दोर में भी मतलब अभी इतना गलत टाइम चलना है कि इनसान आज है कल नहीं है इनसान मतलब इस टाइम पर भी मतलब किसी के लिए कु इतना दिल में कड़वाट क्यों रखना है इस जमाने में मतलब कि चारो तरफ इतनी महावारी फेल लए है और हमको पता नहीं है कि हम आज सही है कल सही नहीं है तो थोड़ा तो प्यार दिखाओ इतना दिल में नफरत इस दोर में तो नहीं रखो क्यों इस जमाने में अभी इस टाइम पर कोई भी सेफ नहीं है सोचें कि हम घर में बैटें तो हम सेफ हैं तो कोई भी सेफ नहीं है ठीक है ना तो मैं यह सोचती हूँ कि अब तो मतलब एक दूसरे के लिए प्यार दिखाओ अपने ही मतलब के नहीं इनने यह लिख दिया तो क्राइब तो सूपिंग गारी हो मैंने उस ओनला कि मैं उनके लिए लेकर आज गो तो तो देती तो यthकी उली कर रहे तिक यम किसी को कुछ देखे हैं तो मतलब हम को हम पता होना चाहिए कि क्या कर रहे हैं और जिसको हम दे रहे हुसको पता होने चाहिएblade क्या कर रहे हैं। लिए पूरा के लियर नहीं है। इसलिए नहीं बता , क्वोज बोलते कि तुम खर रही है। इंसान ना इधर खुश रह सकता है नहीं उधर खुश रह सकता है तो फिर बोलो क्या करें मतलब तो मैंने मतलब सिर्फ इतना मतायना मैं कपड़े लेने जा रही हूं देने के लिए है मैंने सीधा बोला है मैं नाकी अपने लिए नहीं कर रही सोपिंग मैं अपने बच्चों के तक के लिए सोपिंग नहीं कर नहीं करना मुझे सोपिंग नहीं प này क्या होँँ। लेकिन जुरूरत इतनी इसना है जब पहली बात इनहों रह == कुछ ने कमेंट किया कि आप उनको पेसे दे दिती ही पेसों की जरूरत है यह चीज मुझे है कि पेसों की जरूरत मैंने पहले यही सोच था कि मैं थे लोगी और मैं इस दे निग आ नहीं पर बढ़िए मैं सोफ कर रही है मैं एंके लिए भूले हूँ नहीं है कि वह बहुत बड़ाद वब सोफ कर रही हूं यह चीज्ज नहीं है हम अधर जितना को इस्वार इस्सा निकालते थे उससे डवल इस वार निकाला क्योंकि हमें पता है कि इंसान की क्या सच्वेशन हो रही है इस टाइम पर कोई काम दंदा नहीं चला है तो इस वार मतलब ईद पर जो भी बाड़ते हैं चीजें वो हमें मिलेंगी डवल मिलेंगी ठीक है ना आने वाले इस जो हे जादा ही लोग थे तो हमने इस पार अपना ज्यादा हिस्सा निकाल कर रखा डवल और पिशली साल यह साल जो देते थे दिए उससे डवल आता收 ii च्प्ड़ों की सीओ क्परों के साथ पेसे भी दीते हैं और गेहूंूंब पैसे भी मम्मी देती थी लेकिन इस वारते को मैं वो नहीं बता रही हूं मैं बार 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 बोले ही फिर भी कमेंट मत करना कि सुफ कर रही हो मैं बस बता रही हूं कि यह मतलब बोलाना कि तुम पैसे दे देते हैं उनको पैसे ही जरूरत है उदे को जो भी पैसा निकालकर कि हमें यह पेसे बाटने है तो मैं यह भी ने कर रही थी मतलब सामने वाली लेडिस जो मांगने लेने आ रही थी ना कि मैंने दे दिया जो मेरे मन में था वो पेसा मैंने दिया फिर उनको लग रहा है उनको जादा जरूरत है फिर वो कहते हैं कि बेटा हमें थोड़ा सा और दे दो पेसा हमें जादा जरूरत है तो मैं और दे रही हूं मतलब उनको उन और हमें नहीं तो हमदम नहीं करते Jewish नहीं हुन आधे थो फिर हम कुरोते हैं कि सब्सक्रणर रने आधे के हाख रेया कि आधे की सी ए मृत ना डेल श। मिन आना कि हुआ हुआ हैरक व्यून अनिपटान की कर रहुत यह रहती हैं बच्चे, उनके साथ लड़की हैं जो भी आई है सद्तु दिया है जितना हमारे मनलब बन सका है हमारा हम पर जितना हुआ है उतना हमने किया है दरवाजे से कोई भी निरास होकर नहीं गया है ठीक है न? रही वाद कपड़ों की तो देखो हम बड़े तो जानते हैं कि हमें इद नहीं बनानी है ऐसा टाइम चला है तो हमें इद नहीं बनानी है लेकिन बच्चों को कौन समझाएगा बच्चे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सालवार कपड़े नहीं खरीदे हैं लेकिन वो अमीद यह लगाते हैं कि हमें ईद डजपर नए पर मिलेंगे वहाजी बच्चे यह जो यह उम्मीद करते कि हमें ईद जो हैं नए कपड़े मिलें तो मंगए जीनcesट इस घर बाता एहाँ हम्में कपड़े मिलेंगे तो लेडिस आई dobrze उन्होंनों और खुड मोंसे बोला कि मम्मी बच्चों कोपड़े दे दी तो मैंने कर्द मेरा और जो इना कर देती हूं येद पड़ रही है तो कपड़े मिलेंगे इसलिए मैं कपड़े ले कर आई तो मैंने उसके साथ यहां भी दिये पैसे भी दिये और कपड़े भी लिए ठीक है यह के लिए करा यह मैंने कोई सोफ नहीं कर रहे हूं कमेंट आई इसलिए मैंने करा मैंने वैसे सोच था कि मैं तो ऐसा मतलब बता रही हूं थोड़ा सा तो इसमें इंसान समझेगा ठीक है लेकिन कुछ लोग ऐसे आयाते हैं कि उल्टे सीथे कमेंट करके आता है तो उससे क्या मैं भी इंसान हूं मेरा दिल दुखता है मुझे भी बुरा इसलिए मैंने और बताया ऐसे तो बहुत सारी लोग ऐसे वीडियो मना रहे हैं कि थोड़ा सा देंगे और वीडियो मना लेंगे मैंने तो इसे वीडियो नहीं नहीं कि मैं दे रहे हैं और देते हुए मैं वीडियो मना रही हूं ऐसे तो नहीं बनाया नो मैंने एक भी बार ले फिर भी पता नहीं क्यों इंसान नफरत रखके वेटा है अरे थोड़ा सा टाइम है छोटी सी जिंदिगी है खुस रहो दूसरों को भी खुस रहने दो ब्लॉगिंग करते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि मतलब तुम थोड़ा सा देखो और हमें टॉन्स मार के चले जाओ है ना तो थोड़ा सा अच्छा भी सोचा करो हर दम हर इंसान बुरा नहीं होता है अच्छे भी लोग हैं अगर हम अच्छे बनेंगे तो सामने वाला भी इंसान अच्छा बनेगा वैसे मुझे इतनी बात करने की जरूद नहीं पड़ती कि अगर ऐसे कमेंट नहीं आती तो जब गलत कमेंट आते हैं तभी मैं जो है बात करती हूं बैसे मैं जाहतर कमेंट के उपर बात नहीं करती हूं जब जब करिए जब जब गलत कमेंट आए जब जब करती हूं फिर इतना मंदलो क्या हो लूँ हूँ है फिर भी मैं सोसती हूँ कि चलो कुछ नहीं बोलो रेने तो चलो छोड़ो, कुछ नहीं है लेकिन कुछ भी गलत गलत नहीं बोला करा, मैंने इतना गलत को नहीं किया मैंने कुछ गलत नहीं किया सामने वाले की बददी कर रहे है अगर है हम पर देने देने लायक बनाया है वैसे तो अल्ला ही है सब कुछ देने वाला अल्ला सिर्फ जरिया देता है हमको जरिया बनाया है तो हम कर रहे हैं नहीं बनाता तो नहीं करते हैं है चलो पुछ नाम ले देटें कुछ बुरा लगा हो तो सौरी और पुलीस मत लिखना भिल्कुल भी ऐसे कमेंट मत करना कि मैं Sao कर रहे हैं मैंने सुरिप किलियर किया है बताया है कि में हम ये ये करते हैं । जो मेरी सास करती ट्यूंके चलो वह बुरा मनने वाली कोई बात नहीं है देखो हम भी इंसान हैं हमें भी कुछ गलत लगता है तो आप लोग कुछ गलत लगता है तो आप लोग कमेंट करके जाते हो ना तो हम audience लगत लगता है तो हम जवाब देते हैं टीक है न proud was clear कर दिया अब आप लोग की गलत फेमी दूर हो गया गई होगी है कि जिन जिन ने सकमेंट किये तो इनके लिए बोल लही हो बोह सारे लोगों न यो लोगों तो सब कुछ सही होगा नहीं समझते तो होती है ना लड़ाई विड़ाई क्यों होती है इंसानों में इसलिए होती है क्योंकि समझता नहीं है आजकल इंसान समझता नहीं है कुछ नहीं समझता समझो थोड़ी मोहबत लाओ दिलों में मोहबत ये टाइम सबका एक दुसरे का स और इस कुरोना के लिए दूआ करो कि यह जद्धी से दूर हो जाए तो अब मैं नाम ले देती हूं तो मूर ओफ हो जाता है आप लोगों कि फिर मैं कमेंट पढ़ते हो तो अच्छे कमेंट आते हैं तो मूर सही हो जाता है इसलिए मैं कुछ बोलना मैं नहीं चाहती है क्या रखा है दून्या में गिला सिकवा करने से सिकायत करने से कुछ नहीं रखा है किसी पेधाती को टोस नहीं मारा करो चacz पोलए था कि हमारे नाम नहीं लिए थे, लेगिन बोई वाली बात आते हैंbare की Skip कर देते हैं, मैं जिसके भी नाम लेती हो कुछ लोग बोलते हैं, नहीं नाम लिया है, तो मैंने आपके नाम लेते, लेकिन, मुझे कोई प्रोब्लम नहीं है, मैं तो नाम कई वार ले दूँगी तो मेना फिट से ले दिये और ये हैं पाकिस्तान नाजमीन खान सा.. जी क्या है? सालीय अश्माद आमीन खान असद अली असद Кान नाम एकी है अली और खान लगे हुए असद कान असद अली सोफिया हरीस इर्फान खान तो यह थे नाम और अब भी पढ़ेंगे नमाज क्योंकि अभी दस मिनिट और हैं तो नमाज पढ़ेंगे फिर उसके बाद बनाते हैं और आज मैं बना रहें चिकन प्लाव जो कि आया है बोला था मुझसे के चिकन प्लाव की रेस्पी दो और दी इसलिए लेकिन मुझे याद था कि बोला था मुझसे तो यह दोनों रेस्पी दे रही हो वह भी रिक्वेस्ट तो बस ब्लाव बनाएंगे तब मैं बनाऊंगे अपनी मम्मी की स्टाइल से क्योंकि हम लोग को ऐसे ही प्लाव पसंदें नहीं मैं इसमें टमाटर धनिया पो रोड़ा जिए कि मेरे ज़्यादा हो रही है तो मेरे ज़्यां चुर्ण में खुज्ली मचली तो इन उतार के रख दिया है लेकिन अच्छी नहीं लगता है वीद्लाव फ्ल Gef नी उतारने बीन लोख दोदें दो थैन दिन तो हो गए मैंने पैने ही तो यह वाला डूख मान तेजपता, फूल, इलाइची, छोटी इलाइची, बड़ी इलाइची है और काली मिर्च लॉंग और दाल चीनी और यह बना है जर्दा क्योंकि हम लोग पलाओं के साथ जर्दा जरूर चाहिए यह दोनों चीज मतलब साथ में ही खाते हैं तो इसलिए थोड़ा सा जर्दा ब मैं फ्राइ करें लूंगे और ज्यादा मतलब ब्राउन नी करना है बिल्कुल हलका सा जब हो जाता है ना कलर इस पे गोल्डन आ जाता है हलका वाला बस वो और यह है अद्रक लेशन और इसमें दो तीन हरी मिर्च और डाल लूंगी तो यहां देखिए यह प्याज इस कलर म में बस आ गई है यही चाहिए मुझे और यह मैंने अद्रक लेशन और हरी मिर्च में इसका पेश्ट मना ले तो यह डाल दिया है मैंने और यह थोड़ी से हरी मिर्च और काटी है तो इनको मैंने लंबा काटा है बड़ा बड़ा और बस अभी इनको भून लूंगी मैं अधार ज्यां चाहिए मतन का बनाए चाहे चिकन का तो प्लाव में थोड़ा सा सवड़ यह चाहिए तो इहां में यह अच्छे पूले में इसमें डाल दे है चिकन तो पीचिकन को भी घुति का थोड़ा कलर चेंज हो जाया वाइट कलर आ जाए तो यह मैंने ढहं करका तो यहां देखिए यह चिकन जो है अच्छे से भून गया है और कलर भी थोड़ा तो बस यह चावल मेंने डाल दिये हैं कि इसमें कहाब नी पोलिया है यहां पर में पाने कहा है यह चावल कर नोड़्य क्योंकि यह गए जायad यहां पाने पीते हैं और यह देखिए को दनके ठंडिया घंड भाक पाने कार्णाओ n इसमें एक सीटिकों बंद करते थोड़ी देर वाद खोलें प्लाओं तो यह देखिए यह मैंने खोलाई और चावल भी देख सकते हैं कितने अच्छे क्रीख अगर यूज़ करते हैं बिर्यानी में प्लाओं किसी में भी तो बहुत अच्छा मतला पनता है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो यह हमारे टेस्टी सब लॉव बंके तयार हुगा है बहुत छल्दी अगर महवान भी आ जाएर घर पे अचनक से तो तो ipod वहांति के इसको हम रभी व्हारों तयार कर सकते सिर्फ 10 फंट पर सारी तयारियों के साथ क्योंकि बहुत ही यह एजी और लेकिन टेस्ट ही बहुत लगता है तो हमारे घर पे प्लाव बनता है तो यहीं बनता है के दौल करगों दाल है तो यह मूमदाय है च्छिलके वाली CARV यह व्यासी है इसको जो है ढड़सा है चिल्के वाली डाल होती है इसको देख कीट हिर देता है तो कुछ छिल्का निकाल देना है क्रीण निकलने निकल में marks孔 पूरा चीन यह निकाला करए लेकिन में पूरा चीना निकाला चीना निचाल निकल देखने कर चीना आधा डूर, इस भतायरी। डाल भी हो जाएसां कर albeit अभी हो जाती तो यहाद्य हूस कोपीलिन निकल और में सकत के दीजी। मैंने पीस के सुबा इसाल आता है जैसे कि प्याज, धनिया, हरी, मिर्च , अद्रक भी जाती लगिन अद्रक मेरे पास नहीं है और इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, सौफ बस यह तीन चीज़े और जाएगी नमक नमक के बिना तब कुछ नहीं है खाने के अंदर तो इसमें नमक जाएगा तो अभी इसको हम मिक्स कर लेते हैं सारे चीज़ा और फिर फ्राइ करते हैं तो यहां मैंने गरम मसाला, लाजमिश पाउडर, और शौफ और नमक डालिया है, प्याय डाली है अभी मैंने थोड़ा सा बचा लिया है क्योंकि जादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए तो बस इसको मैं निक्स करूँगे और इन बढ़ों की हम सबची भी बना सकते हैं तो आजमी ने सुबा सबची ने बनाए थी तो अभी मैं सबची बनाओंगी इसकी बहुत जल्दी बन जाती है बहुत ही टेश्ची लगती है और मेरे हिसबन की फैबरेट है मॉगोड़ा की सबची तो मैं बोवी बनाओंगे तो बोवी आपने बता दूंगे क्योंकि जब दी मगोड़े बनाए तो सब्ची हमारे घर में जरूर बनती है और मेरी मम्मी की फूर्थ फैवरेट थी जरूर बनाए ती इनको बहुत अची लगते हैं जाहे मटन नहीं खाएंगे लेकिन ममोड़े की सब्ची पोख़व जाना फैवरेट दियोंकि तो यहां मैंने जो है अच्छे से प्याज को जब हम इस तरे किसमे मिक्स करेंगे तो इसको मतलब तूड लेंगे तूड जाती है वह यह देखिए अलग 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 हो गई है लो जब मेडर ना करने लो थो अलग घुद रहोटे उद्ट करते हैं मसले अंच प्कमे खाहिए अलग में जालता हुग प्यूंकि तो बिना पानी डाले पीछते हैं पानी डाले पीछते हैं अगर तुरंत पीछते हैं तो बिल्कुल भी जरूत नहीं लगती है पानी की बस इसको धूए और पीछ ले तो बहुत आसान इसे पीछ चाती है तो अभी ऑईल गरम नहीं बाए है तो यह मोरी तो इस तरही जाएं तो थोड़े चप्ते भी करने जिसे क्रिस्पी सिखेंगे हैं और दाल को दर्डराई पीछेंगे जब ही मगोड़ मजाता जब तक वो दाल कुर कुर नहीं बोले ना यद तक मगोड़ा कोई मज़ा नहीं है तो अगर हम बारिक पीछेंगे तो फिर पकोड़ियों में और इनमें मगोड़ों में कोई फर्खनी रहेगा कि अनको थोड़ा से इस तरीके से दबा आपी सीखेंगे इससे काई अंदर से रहें कि अंदर से तो सौस्ती रहेंगे लेकर अंदर तब यह स्राइब हो जाएगी कि अज़िए कि मैं निकाल लिए तो अब ही मैं पापा को दे रही हूं क्योंकि गरम गरम है तो गरम ही अच्छी लिपे इस पडाल दीगे दोदो ज़िए तो चाट मसाला अब कि इस थरीके से थोड़ा सी डाला में अबस चाहे चटनी भी बना सकते इस के साथ केचप के साथ पिखा सकते तो आपाओं केचप के साथ अच्छे लबती है तो मैं केचप भी दे रही हूं तो यह रहे हमारे को पटेट टेस्टी गरम-गरम मंगोड़ी हम मंगोड़ी बोलते हैं तो में मंगोड़ी बोली उनको मूम दाल के मंगोड़ी कुड़ीタी क्या लिता है वी रहे रहे हम पीपशosके साभ के मम दाल का जते हैं थाथर science daa झाले में और झाले शड़ी नहां को प्रेज़ कर दो प्रेज़ के लगर सुछते हैं झाल झाल